जय हिंद दोस्तों। दोस्तों हाल ही में 5 दिसंबर 2022 में America के California में Lawrence Livermore national laboratory में nuclear fusion यानी कि नाभिकीय संलयन के माध्यम से एनर्जी जनरेट की गई। क्यों महत्वपूर्ण है, एक तर्क के हिसाब से समझते हैं। वर्ष 2010 का समय था, टाइम्स मैगजीन में महान भौतिक वैज्ञानिक Stephen Hawking का एक इंटरव्यू हो रहा था, जिसमें उनसे एक प्रश्न पूछा गया कि आप अपने जीवन काल में कौन सा ऐसा वैज्ञानिक आविष्कार है जो देखना चाहते हैं। Stephen Hawking के द्वारा कहा गया कि मैं अपने जीवन काल में nuclear fusion यानी कि नाभिकीय संलयन के माध्यम से एनर्जी जनरेट होते हुए देखना चाहता हूँ। और क्यों महत्वपूर्ण है, और वर्ष 1930 से लेकर अब तक होते हुए इन आविष्कारों में जो अभी आविष्कार हुआ है उसमें ऐसी कौन सी सफलता मिली है जिसके कारण हम सभी लोगों को एक आने वाले भविष्य के बारे में एक अच्छी सी उम्मीद की किरण देखी जा रही है। समझते हैं दोस्तों, एक्चुअली पिछले काफ़ी सालों से हम लोग nuclear fusion में प्रयोग करते आ रहे हैं और हमें उसका रिजल्ट भी मिला है। लेकिन इस बार अभी जब 5 दिसंबर में जब ये प्रोसेस किया गया या यह एक्सपेरिमेंट किया गया तो उसमें यह देखा गया कि जितनी हम लोगों ने एनर्जी इनपुट पे दिया था, दो दशमलव जीरो पाँच मेगाजूल एनर्जी हम लोगों ने इनपुट पे दिया था और तीन दशमलव एक पाँच मेगाजूल एनर्जी उससे जनरेट हुई है। यानी कि इनपुट में दी गई एनर्जी से ज़्यादा पहली बार तीन दशमलव एक पाँच या ज़्यादा एनर्जी इससे जनरेट हुई है। और महत्वपूर्ण ये इसलिए है कि अगर हम इनपुट में कम एनर्जी दे रहे हैं और आउटपुट में ज़्यादा एनर्जी मिल रही है, तो अगर हम निरंतर इस पर और कार्य करेंगे तो भविष्य में ये एक अच्छा एनर्जी सोर्स के तौर पे देखा जा सकता है। दूसरी चीज़ ये है कि जब हम nuclear fusion, स्पेलिंग है F U S I O N, इससे जब हम एनर्जी जनरेट करते हैं तो कोई भी हार्मफुल गैसेस का उत्सर्जन नहीं होता है। जैसे कि fossil fuel में सी ओ टू है या हम अन्य हार्मफुल गैसेस हमारे वातावरण में जाती हैं, ग्रीन हाउस गैसेस की समस्याएं हैं और आप, आप सभी देख रहे हैं कि कितना सारा समस्याएं आ रही हैं। अगर nuclear fusion पे हम लोग सफलता पाते हैं तो ऐसी कोई भी समस्या नहीं आएगी। इवन हम लोग फॉसिल फ्यूल की जो भी डिपेंडेंसी है उसको ख़त्म कर सकते हैं। और इसमें एक अच्छी चीज़ और भी है कि जो इसमें एनर्जी का जनरेशन होता है वो अन्य फ्यूल के कंपेयर में काफ़ी ज़्यादा होता है। उदाहरण समझते हैं, नॉर्मल फ्यूल अगर हम इस्तेमाल करते हैं, नॉर्मल अगर आप कोयल पेट्रोल या जो भी कोई fossil फ्यूल ले लीजिए या कोई भी एनर्जी सोर्स ले लीजिए, उसके कंपेयर में जब नाभिकीय विखंडन यानी कि nuclear fission से एनर्जी जनरेट होती है तो वो 8000 गुना ज़्यादा होती है। यानी कि नॉर्मल फ्यूल के कंपेयर में नाभिकीय विखंडन से एनर्जी जनरेट होती है वो 8000 गुना होती है। और नाभिकीय विखंडन से नाभिकीय संलयन में दोस्तों 3 से 4 गुना एनर्जी जनरेट होती है। यानी कि आप 8000 इंटू का 3 से 4 गुना कर लीजिए, इतनी nuclear fusion में दोस्तों कैपेबिलिटी है। और एक महत्वपूर्ण चीज़ और भी है, ये जनरेट दोस्तों कैसे होती है? केवल हाइड्रोजन से।
हाइड्रोजन या हाइड्रोजन के आइसोटोप्स हैं, ड्यूटेरियम है या ट्राइटियम है, आप इनको देखें तो उससे जनरेट होती है। और आपने अभी देखा होगा, अभी पिछले काफ़ी समय से हम लोग हाइड्रोजन पे लगातार कार्य कर रहे हैं, हाइड्रोजन की गाड़ियाँ भी आ रही हैं और अगर ये एनर्जी सोर्स हमें मिलता है तो प्रकृति से मिली हुई चीज़ को हम प्रकृति के हिसाब से अगर हम इस्तेमाल करते हैं अच्छा होगा। आपको एक जानकारी शायद पता होगी, पूरे विश्व में या पूरे ब्रह्मांड में जो सबसे ज़्यादा पाए जाने वाला एलिमेंट है वो हाइड्रोजन है। तो हाइड्रोजन को हम जितना इस्तेमाल करेंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं है, वो कमी भी नहीं होगी। जैसे कि यूरेनियम है या प्लूटोनियम है जिसमें हम नाभिकीय विखंडन में इस्तेमाल करते हैं, उस तरीके की कोई समस्या भी नहीं है और इससे एनर्जी भी भरपूर हमें मिलेगी। और समझते हैं कि चलिए आप इस प्रोसेस के माध्यम से क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं। E equal to M C square आप सभी जानते हैं, इस उन्होंने दिया था, अल्बर्ट आइंस्टीन ने दिया था। और E equal to M C square के हिसाब से ही अभी तक नाभिकीय विखंडन में एनर्जी जनरेट हो रही थी और अब ये nuclear fusion में भी एनर्जी जनरेट हो रही है। थोड़ा सा एक्सपेरिमेंटल वे में हम बात करते हैं दोस्तों। ई यानी कि एनर्जी और इक्वल टू एम यानी कि मास जो था, वो जो प्रकाश का वेग था, सी स्क्वायर में जो प्रकाश का वेग होता है उसका हम लोग वर्क कर देते हैं। तो nuclear fusion में दोस्तों होता यह है कि जब हम हाइड्रोजन के जो आइसोटोप्स हैं, जब हम उसके माध्यम से एनर्जी जनरेशन का प्रोसेस चालू करते हैं तो इस पे जब हम दो मास मतलब हाइड्रोजन के एलिमेंट को काफ़ी सारी एनर्जी दी जाती है और आपस में उनके नाभिकों को जब जोड़ा जाता है तो उन दो नाभिकों का जितना मास होता है आपस में जुड़ के जो एक तीसरा परमाणु बनता है, हाइड्रोजन है, हीलियम बन गया या जो भी तीसरा परमाणु बना, उसमें दोस्तों जितना उसका मास होता है उन दोनों के कंपेयर में जो दो अलग-अलग परमाणुओं से मिलकर बना हुआ है, उनके कंपेयर में जो तीसरा परमाणु होता है उसका मास दोस्तों कुछ कम होता है और वो कम हुए मास में जितना भी वो डिफरेंस होता है वो दोस्तों एनर्जी के रूप में कन्वर्ट हो जाता है, क्योंकि E equal to M C square, energy और मास जो है आपस में सापेक्ष हैं। तो अगर मास कम होगा तो कहीं ना कहीं उस मास के रिप्लेसमेंट में जो भी चीज़ें मिल रही हैं वो एनर्जी के तौर पे कन्वर्ट हो रहा है। और अगर ये हो पाना आगे अगर सफलता हमें मिलती है तो निश्चित तौर पे एक अच्छा होगा। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ दोस्तों और भी है, अभी तक जो भी एनर्जी जनरेट हो रही है वो हम लोग लेजर एनर्जी के माध्यम से जनरेट कर रहे हैं। अभी जब लॉरेंस लिवरमोर नेशनल लेबोरेटरी में जब ये काम हो रहा था तो इसमें हम लोगों ने 192, एक सौ बानवे बार हम लोगों ने लेजर एनर्जी के थ्रू इसमें एनर्जी जनरेट की थी। लेकिन अभी आने वाले समय में हम लोग जो है मैग्नेटिक के थ्रू एनर्जी जनरेट करना पाएंगे, मैग्नेटिक फ्यूजन के थ्रू एनर्जी जनरेट कर पाएंगे। और समझते हैं अंतर क्या। दोस्तों इसमें कई सारे देश nuclear fusion पे काम कर रहे हैं, अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस है, रूस काम कर रहा है, उसमें चाइना भी काम कर रहा है और भारत भी दोस्तों अग्रणी रूप से इस पे काम कर रहा है। ITER यानी कि international thermal nuclear experimental reactor जो है फ्रांस में स्थित है और यहाँ पे विश्व के 35 देश काम कर रहे हैं, भारत भी जिसमें अग्रणी रूप से इस पे काम कर रहा है। और इसमें जो है मैग्नेटिक फ्यूजन के मैग्नेटिक fusion के माध्यम से एनर्जी जनरेट की जाएगी, जो fusion की प्रोसेस होगी। और इसमें दो मोड पे काम हो रहा है बेसिकली। पहला तो होगा जिस जिसमें जब 50 मेगावाट की एनर्जी दी जाएगी तो इसमें उसका 10 गुना यानी कि 500 मेगावाट एनर्जी प्राप्त करने की बात कही जा रही है। और इसका जो टाइम ड्यूरेशन होगा लगभग 300 से 500 सेकेंड का होगा। जबकि जो दूसरा मोड होगा उसमें जो है 50 मेगावाट इनपुट पे एनर्जी देके जो आउटपुट एनर्जी प्राप्त करने की बात कही जा रही है वो 250 मेगावाट की होगी। और इसका दोस्तों जो टाइम ड्यूरेशन होगा 3000 सेकेंड की तीन हज़ार सेकेंड होगा। तो इस तरीके से nuclear fusion पे काम हो रहा है। आगे आने वाले समय में हम लोग और काफ़ी सारी जानकारी इसमें जुटा पाएंगे। और अगर आपको कोई क्वेरी हो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा nuclear fusion के रिगार्डिंग में। ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ ये भी कमेंट बॉक्स में बताइएगा।